नमस्कार, मैं Rahul auto loan expert channel में आपका स्वागत है। दोस्तों, आज तारीख है 10 अगस्त 2023। मेरी वीडियोस में तारीख का बताना बहुत ज़रूरी है क्योंकि मैं अपनी वीडियोस में आपको लोन रिगार्डिंग डिटेल देता हूँ। तो जो लोन के rate of interest है वो किस तारीख में मैं आपको बता रहा हूँ, ये मैटर करता है और ये आपके लिए जानना बहुत ज़रूरी है। आज 10 तारीख को मैं जो rate of interest बता रहा हूँ ये वैलिड आज की डेट में है एंड जो मैं तारीख बताऊंगा जब तक रहेंगे, अगर कोई भी चेंजेस आते हैं तो आपको दोबारा बता दिया जाएगा। लेकिन अगर आप मेरी वीडियो इन फ्यूचर कभी देखते हैं तो मेरी इस वीडियो को देख करके ये ना समझें कि ये rate of interest आज की डेट में या जब भी आप देख रहे हैं, जब करंट डेट में चल रहे हैं। तो इसीलिए मेरी वीडियो में डेट का जानना बहुत ज़रूरी है कि ये वीडियो मैंने कब बनाई है। दोस्तों, आज का जो टॉपिक है वो है SBI car loan. SBI car loan के क्या ब्याज दर चल रहे हैं, लेटेस्ट अपडेट आ गए हैं। मई में भी rate of interest बदले थे, जून में भी बदले थे, जुलाई में भी बढ़ गए हैं एंड आज अगस्त 17 जुलाई से लेकर के rate of interest यहाँ चेंज हो गए हैं। तो दोस्तों, क्या rate of interest यहाँ पे चेंज हुए हैं मैं वो जानकारी दूंगा, प्लस आपको ग्रीन Car loan पे क्या rate of interest चल रहे हैं वो जानकारी दूंगा। ग्रीन Car loan पे जो ब्याज दर चल रहे हैं दोस्तों, ग्रीन Car loan होता है जो इलेक्ट्रिक vehicles हैं उनके ऊपर। इसके अलावा लॉयल्टी Car loan पे क्या ब्याज दर चल रहे हैं मैं वो जानकारी दूंगा। लेकिन अगर आपने अभी तक मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर दीजिए। आप पहली बार देख रहे हैं तो मैं आपको बता दूं कि यहाँ पे मैं लोन के रिगार्डिंग जो भी Latest Update आते हैं वो मैं यहाँ अपनी चैनल पर शेयर करता हूँ। दोस्तों, मैं आपको कुछ अपडेट बताता हूँ जो कि मैंने लास्ट वीडियो अप्रैल में बनाई थी। अप्रैल के कुछ जो चेंजेस आए थे उसके बाद से 6 अप्रैल 2023 से लेकर के 30 जून 2023, मैं बात कर रहा हूँ जून की, 30 जून 2023 तक बैंक के ब्याज दर थे 8.65 से लेकर के 9.65 तक। 8.65 से लेकर के 9.5 तक यहाँ पे बैंक ब्याज दर दे रही थी। लेकिन जब 30 जून 2023 खत्म हुआ तो बैंक के ब्याज दर पहुंच गए थे 8.85। 1 जून से 17 जून तक, मैं बता दूं, जिन लोगों ने 1 जून से 17 जून तक जो Car loan लिए थे उसमें जो ब्याज दर चल रहे थे 8.85 से लेकर के 9.65 तक। अच्छा, ये जो चीज़ें होती हैं जो मैं बता रहा हूँ कि इतने से लेकर के इतने तक, ये क्यों, ऐसा क्या है? मतलब मैं बता दूं, सिबिल एक बहुत इंपॉर्टेंट फैक्टर है लोन में।
हम लोग बैंक में जो है पहले सिबिल चेक की जाती है, उसके सिबिल के अकॉर्डिंग ही आपको ब्याज दर दिया जाएगा। फिक्स ब्याज दर है, बैंक ब्याज दर में कोई भी नेगोशिएट नेगोशिएट नहीं करेगा। पहले से प्री डिफाइंड है कि अगर आपकी सिबिल साढ़े सात सौ है, सात सौ सत्तावन है, सात सौ पचहत्तर है तो इतना ब्याज दर मिलेगा। कुछ सिबिल के मैं आपको क्राइटेरिया बता देता हूँ। सिबिल होता क्या है ये आप लोगों को पता होगा, या जिनको नहीं पता है उनको बता दूं, जीवन में पूरी लाइफ में आपने जो भी लोन लिए हैं, personal loan, car loan, mobile का लोन, सभी लोन सिबिल को रिपोर्ट होते हैं। हर लोन देने वाली company, bank, finance institute CIBIL को रिपोर्ट करते हैं। तो वहां पे पहले सिबिल देखी जाती है कि आपके पुराने जो लोन थे आपने वो कैसे चलाए। तो Sbi के जो टर्म्स हैं वो कैसे हैं, मिनिमम SBI car loan की बात कर रहा हूं मैं, और ये ध्यान रखिएगा ये जो Car loan है ये New car loan है, ओल्ड Car loan के ऊपर नहीं है, यूज्ड Car loan के ऊपर नहीं है। आप शोरूम से नई गाड़ी खरीदेंगे वो ब्याज दर मैं यहाँ बता रहा हूँ, यूज्ड Car loan की नहीं बता रहा हूँ, तो इसमें कंफ्यूज मत होना। यूज्ड Car loan के ब्याज दर अलग रहते हैं। हाल फिलहाल जो है New car loan की बात चल रही है। तो सात सौ पिचहत्तर, सेवन सेवेंटी फाइव सबसे अच्छी सिबिल Sbi ने यहाँ पे रखी हुई है कि 775 से ऊपर अगर आपकी सिबिल है या 775 भी है, 775 भी है, तो मिनिमम ब्याज दर जो है वो आज की डेट में 8.80 है। कब से है? 17 जुलाई 2023 से लेकर के 30 सितंबर 2023 तक बैंक के जो ब्याज दर हैं वो चल रहे हैं 8.80 से लेकर के 9.70 तक। 8.80 से 9.70 तक। अगर आपको 8.80 ब्याज दर स्टेट बैंक से चाहिए तो उसके लिए आपका सिबिल स्कोर 775 होना चाहिए। आपका rate of interest change नहीं होगा, आपकी सिर्फ सिबिल के हिसाब से ही rate of interest दिया जाएगा। आपके अलग कोई भी बेनिफिट्स हों उससे यहाँ पे कोई भी चेंजेस नहीं मिलेंगे। हाँ, अब अगर 757 से लेकर के 774 सिबिल स्कोर आता है तो 8.90 एंड 9% का ब्याज दर है। 721 से 756 सिबिल स्कोर आता है तो 9.15 एंड 9.25 का ब्याज दर है। 9.15, 9.25। अगर सिबिल आपका 721 से 756 हुआ तो, और 700 और 700 से 720, 700 टू 720 सिबिल स्कोर होता है तो ब्याज दर मिलेगा 9.40 एंड 9.50 का। ये प्री डिफाइंड है, पहले से बैंक ने बता रखा है इतना सिबिल चाहिए, इतने सिबिल पे इतना rate of interest आपको ऑफर किया जाएगा।
कोई भी एक्स्ट्रा छूट नहीं दी जाएगी इसमें। ऑलरेडी ये 10 पैसे कंसेशन चल रहा है, 30 सितंबर के बाद ये ब्याज दर फिर से बढ़ जाएंगे। तो 30 सितंबर तक फिर से ये ब्याज दर चल रहे हैं, 30 सितंबर के बाद बैंक के ब्याज दर फिर बढ़ जाएंगे। अच्छा, आपको एक चीज बता दूं कि स्टेट बैंक के ये ब्याज दर चल रहे हैं तो अदर बैंकों में भी 10-20 पैसे ऊपर नीचे ही होंगे। वहां भी आपको अगर कोई लोन बताता है तो आपको कोई rate of interest कम करके बताएगा, लेकिन आप उससे पहले पूछ लीजिए। मैं एक एडवाइस देता हूं, आप एज अ कस्टमर जब हम किसी के पास बात करने जा रहे हैं, गाड़ी परचेस करने जा रहे हैं, लोन की बात कर रहे हैं, तो उसको पहले सारी कंडीशन बता दीजिए। अगर आपको आपका सिविल स्कोर पता है तो उसको सिविल स्कोर बता दीजिए कि मेरा सिविल इतना है और इतने पे आप क्या ब्याज दर देंगे। मन, ये मेन फैक्टर है और ये डिपेंड करता है हमेशा आपके सिविल के ऊपर। हर बैंक में सिविल ही फॉलो होगी। तो अगर किसी ने मान लो आपको स्टेट बैंक ने बोला 8.80, किसी एग्जीक्यूटिव ने आपको बताया 8.80 का rate of interest मिलेगा, और वहीं कोई और बैंक आपके आपको बोल दे कि नहीं मैं इससे कम दे दूंगा, मैं 10 पैसे और कम दे दूंगा, तो आपने बोला अरे यार ये तो स्टेट बैंक से भी पीएनबी बैंक वाले 10 पैसे कम दे रहे हैं, 20 पैसे कम दे रहे हैं। पर आप अपनी उनको कंडीशन भी बता दीजिएगा, मेरा सिविल इतना है, क्या इस सिविल पे इतना मिलेगा? ऐसा नहीं कि आज मैंने स्टेट बैंक से भी मना कर दिया और मैं आपके पास गया और आपने मेरे को वहां जाकर के मेरी सिबिल चेक की और फिर बोल दिया कि नहीं इतना rate of interest नहीं मिल पाएगा, इतना मिल पाएगा। Sbi में अदर बैंकों में rate of interest में दो टाइप होते हैं, एक होता है फ्लोटिंग, एक होता है फिक्स। फिक्स का मतलब होता है Car loan पे जो ब्याज दर आज की डेट में दिया गया है ये चेंज नहीं होगा। फ्लोटिंग का मतलब होता है जो आज ब्याज दर दिया गया है, जिस तरीके से ब्याज दर बढ़ेंगे उसी के अकॉर्डिंगली जो ब्याज दर जब चल रहा होगा तभी का ब्याज दर आपको मिलेगा। अगर मैं आज 8.80 पे देता हूं Sbi में तो 8.80 पे ही चलेगा। आप 7 साल के लिए लेते हैं तो 7 साल तक, 7 साल तक मतलब सॉरी एक चीज और बता देता हूं, 3 साल, 4 साल, 5 साल ये बैंक के ब्याज दर ईयर हैं, 3 साल, 4 साल, 5 साल और 6 साल और 7 साल। मैंने अलग अलग क्यों बताया? 3 से 5 अलग ब्याज दर है, 6 से 7 दो टर्म्स हैं। 3, 4, 5 साल में जो ब्याज दर मिलेगा उससे 10 पैसे ब्याज दर 7 साल में ज्यादा होगा। मैंने बोला 8.80 ये मिनिमम ब्याज दर है Sbi का Car loan का इस वक्त, तो 10 पैसे ज्यादा है अगर आप 6 साल और 7 साल में बैंक का लोन लेते हैं तो। मैंने अगर एक Car loan लिया है तो eight point eight point nine zero का मुझे कम से कम ब्याज दर मिलेगा Sbi में Car loan का, अगर मैं 7 साल के लिए लेता हूं तो। 10 पैसे से कोई फर्क नहीं पड़ता, आप देख लेना कितना अंतर आता है, मात्र 10 पैसे से। ये सिर्फ स्ट्रेटेजीज होती हैं, अदर बैंक वाले 10-20 पैसे कम करके बताएंगे, पर आप ओवरऑल देखना तो इतना कोई खास फर्क आता नहीं है। बाकी डिपेंड करता है, लोगों के लिए 500 रुपये भी मैटर करते हैं, लेकिन मैं ये कहूँगा कि आप वहाँ पे अपना पैसा लीजिए वहाँ से जहाँ से आपको किफ़ायती पड़े।
अगर कोई बैंक आपको आज स्टेट बैंक से 10-20 पैसे कम करके देती है और आपने पाँच साल के लिए लिया और पाँच साल के अंदर वही ब्याज दर उन्होंने आज 8.70 दिया था, आज आने वाले तीन साल के बाद वो ब्याज दर 9.25 पे चलने लगेगा, तो आप खुद सोचिए कि आपको क्या फ़ायदा पड़ा। अगर स्टेट बैंक में लोन लेते तो 8.80 पे ही चलता फुल पाँच साल तक। अगर वहीं हम दूसरी बैंकों में गए, वहाँ पे फ्लोटिंग rate of interest लिया और उन्होंने आज तीन साल बाद, दो साल बाद, चार साल बाद वही ब्याज दर आपके 9.25 साढ़े नौ परसेंट पे चलाना स्टार्ट कर दिए, तो घाटा इवेंचुअली आप ही को हुआ। तो 10-20 पैसे में मत देखिए, ये सोचिए कि मार्केट सिचुएशंस क्या चल रही हैं। अभी ब्याज दर कंटिन्यू बढ़ रहे हैं और कम होने के अभी कोई आसार नहीं नजर आ रहे हैं। तो मैं तो यही कहूँगा, अगर आपका स्टेट बैंक से लोन हो सकता है तो कोशिश करिए स्टेट बैंक से लीजिए। अब अगर आपकी क्राइटेरिया फिक्स नहीं है तो बात अलग है, आप अदर बैंक से ले सकते हैं, आप प्राइवेट बैंक से ले सकते हैं और आप एनबीएफसी से भी ले सकते हैं। एनबीएफसी का मतलब होता है नॉन बैंकिंग फाइनेंशियल। जो महिंद्रा फाइनेंस है, सुंदरम फाइनेंस है, ये सब एनबीएफसीज हैं। कोटक फाइनेंस भी आ जाता है। जो बैंक नहीं है वो सारे एनबीएफसी में आते हैं। तो दोस्तों ये तो डिपेंड करता है कि अगर हमारी प्रोफाइल अच्छी है, हम सैलरीड पर्सन हैं, हम बिजनेसमैन हैं, हम एग्रीकल्चरिस्ट हैं और हम आईटीआर भी फाइल करते हैं, हमारी इनकम अच्छी है, क्योंकि SBI minimum 25,000 monthly income मांगता है। और फिर इसके अलग-अलग क्राइटेरिया मैं नेक्स्ट वीडियो में आपको ये भी बताऊंगा कि हम हमारी इनकम कैसे कैलकुलेट करें कि हमें कितना लोन मिल जाएगा। और अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगती है तो आप मेरे को मेरे कमेंट में बताइएगा कि एलिजिबिलिटी निकालना भी बता दीजिए, तो मैं वो भी आपको बताऊंगा कि अपनी एलिजिबिलिटी कैसे कैलकुलेट की जाती है कि हमें कितना लोन मिल सकता है। तो दोस्तों ये जो वीडियो है ये New car loan के ऊपर थी। New car loan के मैंने यहाँ ब्याज दर बताए हैं। अगर आपको मैं फिर से क्लियर कर देता हूँ, 8.80 17 जुलाई 2023 से 30 सितंबर 2023 तक 8.80 का मिनिमम ब्याज दर है एंड हाईएस्ट ब्याज दर जो है वो 9.70 है। इसमें दोस्तों 700 से नीचे सिविल होगी तो बैंक लोन नहीं देगा, ये बात ध्यान रखिएगा। 700 से नीचे के जो सिविल स्कोर है वो सिर्फ उन्हीं को लोन मिल सकता है जिनका डीएसपी अकाउंट है या फिर कॉर्पोरेट सैलरी पैकेज है। डिफेंस सैलरी पैकेज अकाउंट जो डिफेंस में लोग हैं उनको 700 से नीचे लोन मिल जाता है। और जो corporate salary package account maintain करते हैं, जैसे कि कोई एजुकेशन डिपार्टमेंट में, गवर्नमेंट जॉब में है, एजुकेशन डिपार्टमेंट में है, या कोई ट्रिपल ए कंपनीज में काम करता है जिसका कॉर्पोरेट पैकेज अकाउंट है, उनको 700 से नीचे लोन मिल जाता है। लेकिन दोस्तों देखो, 700 से नीचे लोन होगा तो कुछ ना कुछ सिबिल में डिफॉल्ट हुआ होगा, वो भी रीज़न देखना पड़ेगा कि किस वैलिड रीज़न की वजह से हुआ था। अगर कोई सेटलमेंट हुआ, कोई राइट ऑफ हुआ तो लोन नहीं मिलेगा बिल्कुल भी।
अब राइट ऑफ सेटलमेंट क्या होता है, कैसे होता है, इसके लिए भी मैं एक वीडियो बनाऊंगा, तो उसमें समझाऊंगा कि क्या राइट ऑफ्स हैं, क्या सेटलमेंट्स हैं एंड डीपीडीज क्या होती हैं, किस तरीके से और कब हमें फिर लोन मिल सकता है अगर हमसे कभी कुछ ऐसा हुआ है तो, किन कंडीशंस पे हम हम लोन ले सकते हैं, सिविल में डिस्प्यूट क्या होते हैं, सिविल में डिस्प्यूट्स भी फाइल होते हैं, कई बार हमारी सिविल हमारी ना होते हुए दूसरे का रिकॉर्ड्स उसमें शो करते हैं, बहुत सारी चीज़ें होती हैं। तो इसके अलावा मैं अब आपको बता देता हूँ ग्रीन Car loan पे क्या ब्याज दर चल रहे हैं। दोस्तों ग्रीन Car loan पे ऑलरेडी जो अभी rate of interest है वो ए, एक मैं ग्रीन Car loan पे बताऊंगा 8.90 है, उसमें आप 25 पैसे कम कर लीजिए, मतलब कि आपका 8.65 इलेक्ट्रिक व्हीकल पे अभी Car loan चल रहे हैं। 8.65 से लेकर के 9.35, 9.35 तक का ब्याज दर है इलेक्ट्रिक व्हीकल के ऊपर। अगर आप कोई इलेक्ट्रॉनिक कार लेते हैं उसको ग्रीन Car loan बोलते हैं। 8.65 से लेकर के 9.35 तक, अगेन डिपेंड करेगा आपका सिविल स्कोर कितना है इसके ऊपर। सिविल आप खुद से भी देख सकते हैं, सिविल की साइट्स हैं, सिविल डॉट कॉम पे जाकर के आप सब्सक्रिप्शन लेके दे सकते हैं या फिर पेटीएम पे भी चेक कर सकते हैं। इसके अलावा लॉयल्टी Car loan के बारे में बता देता हूँ। देखिए लॉयल्टी Car loan जो है हमारे यहाँ एक प्रोडक्ट है Sbi में, उसमें ये कंडीशन है कि आ, एक मिनट, उसमें ये है कि अगर आपका Sbi से होम लोन चल रहा है, अगर आप ऑलरेडी Sbi से होम लोन ले चुके हैं या कंटिन्यू रनिंग कर रहे हैं और आप साथ में एक कार का प्लान करते हैं, तो जो बैंक ने ब्याज दर यहाँ ऑफर किए हैं 8.80, इसमें 5 पैसे का और कंसेशन आपको मिल जाएगा, तो 8.75 का ब्याज दर हो जाएगा अगर आप लॉयल्टी Car loan लेते हैं तो, राइट। अगर आपका होम लोन है तो 5 पैसे डिस्काउंट और मिल जाएगा जो एग्जिस्टिंग कस्टमर्स को नॉर्मली मिल रहा है, उससे भी 5 पैसे कम में आपको SBI car loan दे देगी, New car loan. तो दोस्तों वीडियो ज़्यादा लंबी ना होते हुए मैं इस वीडियो को यहीं ख़त्म करता हूं। एंड अगर आपको और भी कुछ पूछना हो आप कमेंट बॉक्स में मेरे से पूछ सकते हैं। मैं यूज़ Car loan के ऊपर भी एक नई वीडियो लेके आऊँगा जल्द ही। एंड यूज़ Car loan के rate of interest ये नहीं है, आप इस बात का ध्यान रखिएगा, लेकिन ये सिर्फ New Car loan के ब्याज दर हैं। Thank you and subscribe my channel and please like भी कर दीजिएगा अगर आपको अच्छी वीडियो लगती है तो। Thank you.